फ़न का opposite word kya hota है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। फ़न का मतलब होता है मज़ा या आनंद, या जिस चीज़ में आपको अच्छा लगता है तो उसको उसके लिए हम फ़न कहते हैं। तो इसका उल्टा हो सकता है Boring या Suffering, यानी कि कोई चीज़ जिससे आप बोर होते हैं या जिसमें आपको कष्ट होता है तो उसको आप Boring या Suffering कह सकते हैं। तो जैसे कि आप ये कह सकते हैं playing board games with friends can be a lot of fun, यानी कि दोस्तों के साथ बोर्ड गेम खेलना एक बहुत मज़ेदार चीज़ हो सकती है। इसका उल्टा हम कह सकते हैं playing board games with friends can be boring, यानी कि ये Boring हो सकता है बोर्ड गेम दोस्तों के साथ खेलना। या फिर आप कह सकते हैं it was a fun for us, यानी कि यह हमारे लिए एक बहुत मज़ा था। इसका उल्टा हम कह सकते हैं it was a suffering for us, यानी कि यह हमारे लिए एक बहुत कष्ट वाली चीज़ थी या ये कष्ट था।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब hindi और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।